बॉलिवुड अक्ट्रेस रानी मुखर जी ने हाली में आमिर खान से मुलाकात की इस दोरान मिस्टर पोफेक्शनिस्ट की बेटी जमाई भी मौजूद थे खुद आमिर खान और रीना दत्ता की बेटी आईरा खान ने इस मुलाकात की जलक सोशल मीडिया पर शेयर की है जहां सभी काउच पर बैठे नज़र आए अब आमिर खान और रानी मुखर जी को यूँ साथ देख लोग तरह तरह के कयास भी लगाने लगे है आईरा खान ने इंस्टग्राम पर कुछ तस्वीरें सोशल मेडिया पर शेयर की है फोटो में आईरा के हस्बेंड नुपर शीकरे आमिर खान और रानी मुखर जी नज़र आ रहे है इरा ने ब्लैक और वाइट ड्रेस कैरी की है तो वही नुपर पीच कलर की टी शर्ट में नज़र आ रहे है वहीं आमिर खान ने क्रीम कलर की शर्ट और इंटिगो ट्राउजर्स कैरी किया है तस्वीरों में आमिर खान के ठीक बगल में रानी मुखर जी बैठी है उन्होंने भी ब्लैक आउटफिट पहना हुआ है सभी के चेहरे पर स्माइल बरकरार है आईरा ने तो तस्वीर पर लिखा कि बहुत दिनों के बाद ये मुलाकात हुई एक फोटो में तो आईरा और रानी साथ में पोस भी देते दिखाई दे रहे हैं इन तस्वीरों को देख साफ पता चलता है कि रानी मुखर जी और आमिर खान की फैमिली के बीच बहुत ही अच्छा रिष्टा है पहले भी इनकी मुलाकात होती रही है वहीं कुछ लोग तो ये भी कयास लगाने लगे कि कहीं दोनों किसी फिल्म की चर्चा करने के लिए तो नहीं मिले खैर अभी ऐसी कोई भी तरह की बात एक्टर ने नहीं बताई है यसे फैमिली टाइम था अरा खान ने रजस्थान में उदैपूर में धूम धाम से शादी की थी दोनों ने शादी से पहले कोट मैरिज भी की थी शादी के बाद रिसेप्शन में धर्मेंद्र, जयाबचन, रेखा, सायराबानो, सल्मान खान से लेकर शारुक खान समय तमाम सितारे पहुचे थे रानी मुखर जी के वर्क फरंट की बाद करें तो वह आखरी बार मिसिस चाटल जी वरस्स नौरवे में नज़राए थी वहाइं आमिर खान के करियर की बाद करें तो वह बत और प्रोडिوसर सनी देओल के साथ काम कर रहे है वसानी देओल की लाहोर 1947 को प्रोड्यूस करेंगे